दोस्तों नमस्कार। कल मैंने एक वीडियो डाला था और उस वीडियो का शीर्षक था धरना और प्रदर्शन मतलब क्या। इस वीडियो को डालने के बाद मेरे एक मित्र हैं, हिमाचल सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पीएचडी कर रहे हैं, उनका फोन मुझे आया और उन्होंने सीधा सीधा मुझ पे आरोप लगाया कि भैया आपने तो इसका परिणाम बताया ही नहीं, आप तो बच बचा कर निकल गए। तो मुझे लगा कि भाई बता दो परिणाम क्या होता है, तो वो बहुत मेरी इसमें मदद नहीं कर पाए। लेकिन मैं खुद से सोचा कि चलो परिणाम पे सोचते हैं कि धरना और प्रदर्शन का परिणाम क्या होता है। तो जो सोच मैंने विकसित की उनसे बात करने के बाद वह कुछ इस प्रकार है। यानी आज की वीडियो का शीर्षक यह होगा या आज के विषय का शीर्षक यह होगा कि धरना और प्रदर्शन का परिणाम क्या होता है। यानी कोई भी समाज, कोई समूह, कोई पार्टी, कोई परिवार, कोई राज्य अगर धरना और प्रदर्शन करती है तो वह किस तरह के परिणाम प्राप्त कर पाती है या किस तरह के परिणाम अपेक्षा करती है। तो आज हमारा जो विषय है वह यही है। सबसे पहला परिणाम तो यह उस पार्टी, उस समाज, उस कौम, उस वर्ग, उस जाति या उस राज्य के लोगों को मिल सकता है कि कोई परिणाम ना मिले। भाई जब भी हम कोई कोशिश करते हैं तो उसके परिणाम के रूप में या तो बहुत संभावना है या तो कोई संभावना नहीं है। तो सबसे पहला जो परिणाम है धरना और प्रदर्शन का, वह कोई परिणाम नहीं हो सकता है। पहला, क्योंकि हो सकता है कि आप जिसके सामने अपनी मांगों को रख रहे हैं, जिन मुद्दों को लेकर आप आगे बढ़ रहे हैं, हो सकता है कि सामने वाला शासन, प्रशासन, सत्ता या ऑर्गेनाइजेशन, संस्था आपकी मांगों को खारिज करते हुए आपके धरना या आपके प्रदर्शन को ही अवैध करार दे दे और फिर आप उसे बहुत लंबा खींचने के मूड में ना हो और वह वहीं का वहीं हो जाए। इस तरह से कई सारे देखा गया है कि कई धरना प्रदर्शन का कोई परिणाम नहीं होता है। हालांकि उसके दूरगामी परिणाम होते हैं, उसके विमर्श होते हैं, समाज में उसका असर होता है, लेकिन बावजूद इसके हो सकता है कि जो अपेक्षित मांगे थी या जो सूचीबद्ध मांगे थी वह आपको ना मिले या धरना करने वाले लोगों को वो प्राप्त ना हो। इसलिए जो सबसे पहला परिणाम धरना और प्रदर्शन का है वह यह है कि कोई परिणाम ना हो। दूसरा परिणाम, दूसरा परिणाम में यह परिणाम हो सकता है कि शासन में परिवर्तन हो। अक्सर ज्यादातर जो धरना प्रदर्शन होते हैं वह किसी क्षेत्र विशेष में, राज्य विशेष में या जिले विशेष में मुख्यालय पे होते हैं। कई ऐसी घटनाएँ हो जाती है स्थानीय स्तर पर जिसके विरोध में लोग आते हैं और वह परिवर्तन की मांग करते हैं। थाना अध्यक्ष को बदला जाए, जी एसपी को बदला जाए, डीएम को बदला जाए, बीडीओ को बदला जाए, भ्रष्टाचार के आरोप लगाए जाते हैं। इस तरह के कई आरोप लगाकर शासन के लोगों को बदलने की कोशिश होती है। तो स्थानीय शासन या जिम्मेवार प्रशासन के लोग को जिम्मेवारी ठहराते हुए उनको बदला जाता है। अभी आपको पता है कि लाठीचार्ज करने वाला एक जो आदेश देने वाला था एसडीएम, उसको बदला गया। किसानों पर जो लाठीचार्ज हुई थी उसमें। तो सबसे पहले और सबसे वो कहते हैं आसान या सबसे पहला जो परिवर्तन होता है वह होता है शासन प्रशासन में बदलाव। तो ये आपको दूसरा परिणाम मैंने आपको बताया। अब अगर तीसरे परिणाम पे बात करें तो तीसरे परिणाम पर आप गौर फरमाएंगे तो इसका जो कद है वो बढ़ता जा रहा है, यानी कि स्थानीय शासन हुआ, अब हो सकता है कि नेतृत्व में बदलाव हो। नेतृत्व में बदलाव यानी कि अगर मान लिया जाए कि धरना प्रदर्शन का जो स्वरूप है वह बड़ा है और वह राज्य के इकाई या क्षेत्रीय इकाई किसी राजनीतिक पार्टी के नेतृत्व में बदलाव के लिए वो मांग कर रहा है और उसका प्रेशर, धरना प्रदर्शन का दबाव इतना ज्यादा हो जाता है कि बाद में जो ऊपर बैठे लोग हैं उनके ऊपर दबाव पड़ता है और वो नेतृत्व बदलने के लिए मजबूर होते हैं। इस तरह के कई हम लोग आंदोलन देखते हैं जिसमें यह मांग किया जाता है कि राज्य परिषद से इनको हटाया जाए, दूसरे को नेतृत्व दिया जाए, या जिला परिषद से इनको हटाया जाए और दूसरे को नेतृत्व दिया जाए। तो इस तरह के राजनीतिक पार्टियों में भी मांग होती है, स्थानीय स्तर पर भी मांग होती है और इसके और आगे जाएं तो ये राष्ट्रीय स्तर पर भी हो सकता है कि किसी पार्टी में ही धरना प्रदर्शन हो और किसी पार्टी विशेष या देश विशेष के नेतृत्व की बदलाव की मांग हो। और इस तरह से हम लोग देख चुके हैं कि अरब स्प्रिंग वगैरह जो हुआ था तो उसमें नेतृत्व परिवर्तन के लिए ही पूरा काम किया गया था। तो इसका जो अगला है, यानी कि ये तीसरा मैंने आपको बताया कि नेतृत्व परिवर्तन भी धरना प्रदर्शन का एक लक्ष्य हो सकता है, परिणाम हो सकता है। उसके बाद धरना प्रदर्शन का एक अगला अगर परिणाम की बात करें तो पार्टी की या सरकार परिवर्तन भी इसका एक परिणाम हो सकता है। जैसे हमने देखा कि इंडिया अगेंस्ट करप्शन, जिस तरह से धरना प्रदर्शन की सरकार में कैसे बदलाव आ गया, सत्ता बदल गई। तो सरकार में बदलाव यानी कि सत्ता में भी बदलाव हो सकता है इसके आगे बृहद परिणाम में।
यानी कि ये अगर हम छोटे छोटे इकाई से देखें तो ये सबसे बड़ी इकाई है, सत्ता बदलाव। तो धरना प्रदर्शन में इतनी क्षमता है या इसमें इतनी ताकत है कि आगे आने वाले समय में ये सत्ता भी बदल सकती है, सरकार भी बदल सकती है और जिम्मेवारी भी तय कर सकती है कि किन आधारों पर बदला गया और किस तरह की सरकार चाहिए। तो एक यह भी इसके परिणाम के रूप में देखा गया है। उसके बाद अगर और कुछ परिणाम पे बात करें धरना और प्रदर्शन के, तो इससे अगर इतर करें थोड़ा सा, तो नियम कानून में भी बदलाव यानी पॉलिसी मैटर में भी चेंज होता है। आपको पता होगा निर्भया कांड के बाद इस तरह से कई एक्ट लाए गए, काफी बड़े मात्रा में पूरे देश में ये धरना प्रदर्शन का दौर चला था, आपको याद होगा तो, और खास करके दिल्ली में भी बहुत इस पे मुहिम चली थी और उसके बाद काफी बदलाव हुआ, यानी कि निर्भया कांड के बाद बहुत सारे नए नियम कानून लाए गए। तो धरना और प्रदर्शन का एक लक्ष्य यह भी होता है कि नियम कानून में भी बदलाव हो सकते हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है। धरना प्रदर्शन के आपको मैंने बताया था कि इसमें जितने ज्यादा लोग होंगे, जितना बड़ा इसका क्षेत्रफल होगा, जितने ज्यादा मीडिया कवरेज मिलेगा, जितने लोग इंटेलेक्चुअल लोग इस पे बात करेंगे, समाज में जितना विमर्श होगा उतना दबाव बनता है शासन पे, सत्ता पे, सरकार पर, और फिर परिवार परिवर्तन भी उस तरह का होता है। तो फिर मैंने बताया नियम और कानून में बदलाव इसका एक परिणाम हो सकता है। उसके बाद धरना और प्रदर्शन को और अगर बड़े पैमाने पर देखा जाए तो इसका कद बढ़ता बढ़ता जब ये आंदोलन का रूप ले लेता है तो हो सकता है व्यवस्था परिवर्तन हो जाए। यानी कि कई ऐसे राष्ट्र हैं जहां इसी तरह से छोटे छोटे धरना प्रदर्शन होते होते आंदोलन चला और फिर वहां की पूरी सत्ता ही बदल गई। रसिया में हमने देखा कि तख्ता पलट हो गया। तो एक जो बड़ा इसका स्तर है वहां तक भी जाता है कि किसी देश में अगर मान लिया पूंजीवादी व्यवस्था है तो वहां साम्यवादी व्यवस्था हो जाए, किसी देश में साम्यवादी व्यवस्था है तो वहां हो सकता है पूंजीवादी व्यवस्था हो जाए, किसी देश में अगर मान लिया जाए कि एक पार्टी का शासन है तो हो सकता है कि दो पार्टी का शासन हो जाए। इस तरह के चाइना में कई तरह के हम लोग देखते रहते, रशिया में इस तरह का हो चुका है। तो धरना और प्रदर्शन का एक परिणाम यह भी है। उसके बाद धरना और प्रदर्शन का एक और परिणाम होता है जिसकी, जिससे किसी सरकार या सत्ता या कोई उद्योग का कोई लेना देना नहीं, एक मैसेज देने के लिए भी होता है। समाज में एक जागरूकता फैलाने के लिए भी धरना प्रदर्शन किया जाता है, कैंडल लाइट किया जाता है। इस तरह के कई सारे आप देखते हैं कि सर समाज को जागरूक किया जाए, जगाया जाए किसी बुराई के खिलाफ, किसी अन्याय के खिलाफ, या एक राय बनाया जाए कि इस तरह की घटना अब दोबारा नहीं होने देंगे।
तो उसके लिए भी धरना प्रदर्शन होता है। तो मेरे हिसाब से इतने सारे मैंने आपको परिवर्तन बताए, इसके बावजूद अगर आपको कुछ लगता है कि और हो सकता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे ज्ञान में भी वृद्धि होगी और मैं फिर से नए सिरे से इस पर सोच पाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई विषय के साथ। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। मिलते हैं फिर, धन्यवाद।